Hello students, welcome to upciss। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी स्टडी अच्छी तरह से चल रही होगी। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, आज हम इस वीडियो में ADCA और हमारा जो दूसरा कोर्स है टैली, इन दोनों कोर्स के सर्टिफिकेट को लेकर के हम बात करेंगे। हालांकि हम इस टॉपिक पर एक दो वीडियो अपलोड कर चुके हैं, लेकिन हमें आज भी कमेंट देखने को मिल जाते हैं कि सर सर्टिफिकेट की जो प्रोसेस है वो क्या है। तो आज हम इस वीडियो में पूरा डिटेल में कवर कर लेंगे। तो जो ADCA और टैली कोर्स कर रहे हैं या सर्टिफिकेट में इंटरेस्टेड हैं, ये वीडियो उनके लिए है। तो हमारे दो चैनल हैं, जैसा कि आपको पता है, एक upciss और दूसरा है upciss computer world. आप इसे सर्च कर सकते हैं कंप्यूटर में या मोबाइल फोन में कहीं भी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर यूट्यूब में सिंपली सर्च करना है तो आपको upciss channel मिल जाएगा और दूसरा हमारा upciss computer world. तो जो upciss computer world YouTube channel है, यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में जाना है, तो यहाँ पर आपको ADCA की पूरी सीरीज मिल जाएगी, जिसमें यहाँ पर हमने MS Word, Excel, PowerPoint, Photoshop, Corel Draw और कंप्यूटर के बेसिक्स यहाँ पर फंडामेंटल्स क्लियर किए हैं। बात समझ में आ गई। तो upciss computer world इस चैनल पर आपको क्या मिलेगा, ADCA की सीरीज मिलेगी, ठीक है। तो ये सारे वीडियो कंप्लीट करने के बाद आप इसका सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। तो देखिए, जो सीरीज है ADCA की, ये पूरी तरीके से फ्री है। इसके लिए आपको कोई भी चार्ज वगैरह पे नहीं करना है, ना ही वीडियो लेक्चर के लिए और ना ही PDF नोट्स के लिए। लेकिन जब आप इसका सर्टिफिकेट लेते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ चार्ज पे करना होगा। इसके बारे में अभी हम बात कर लेंगे। और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा ही होगा कि 18 अक्टूबर से लेकर के और 28 अक्टूबर तक, यानी कि दिवाली के बाद तक, 18 से 28, इस 10 दिन के बीच में जो है 20% डिस्काउंट चल रहा है। जो फीस है हमारी सर्टिफिकेट की, उस पर 20% का डिस्काउंट चल रहा है। अभी इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे वीडियो के लास्ट में, ठीक है। तो ये तो बात कर ली हमने ADCA certificate के रिगार्डिंग। अगर बात करें टैली कोर्स की, ठीक है, यानी कि ADSM course की, तो उसके लिए आपको सिंपली प्लेलिस्ट में जाना है upciss YouTube channel में, ठीक है। इस वाले चैनल पर आपको टैली की सीरीज मिलेगी। यहाँ पर आप Tally.ERp और टैली प्राइम, यहाँ पर आपको दोनों चीजें देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टैली प्राइम की सीरीज है, जिसमें लगभग 69 वीडियोस अपलोड हैं, ठीक है। और इसमें कुछ आगे इन फ्यूचर कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है, हालांकि कम नहीं होंगे, ज़्यादा ही होंगे। और दूसरी जो सीरीज है वो Tally.ERp की है, जिसमें 72 लेक्चर अपलोड हैं, ठीक है। और इसमें हमने पूरा डिटेल में कवर किया है और इससे रिलेटेड जो भी PDF नोट्स हैं ये भी फ्री हैं और हमने वीडियो में बता भी रखा है कि किस तरीके से नोट्स आपको डाउनलोड करने हैं, ठीक है। तो अभी हमें अभी भी कई सारे कमेंट देखने को मिल जाते हैं जहां पर स्टूडेंट ये पूछते हैं कि सर नोट्स कैसे डाउनलोड करें, जबकि हमने कई सारे वीडियोज़ में बता रखा है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपका टैली कोर्स है, ठीक है, Tally.ERp है, प्राइम है या ADCA है, या फिर आप O-Level कर रहे हैं या कुछ भी कहीं से भी पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहली चीज़ कि आपको उस चैनल के पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में जाके वहां से तैयारी करनी है। दूसरी चीज़, आपको वीडियोस स्टेप बाय स्टेप ही देखने हैं, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि अगर कोई सीरीज है तो एक दूसरे से वीडियो जो है वो रिलेटेड होते हैं। अगर आप बीच में से किसी भी टॉपिक को कहीं से देखते हैं फिर सोचते हैं कि ये समझ नहीं आया, वो नहीं आया, तो फिर दिक्कत होती है। क्लियर है? तो आपको वीडियो लेक्चर कहाँ से मिलेंगे, क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं, ठीक है। और हमारी जो वेबसाइट है जहां पर आपको नोट्स मिलेंगे वो हमारी है upciss Dot com. इस वेबसाइट से आपको क्या मिलेंगे नोट्स, सभी नोट्स, ठीक है, ADCA हो, टैली हो, ओ लेवल हो, कुछ भी हो, वो सारे नोट्स आपको upcissyoutube.com से मिलेंगे। उसके लिए यहाँ पर आपको नोट्स में जाना है, यहाँ पर आप फोल्डर देख सकते हैं। ये टैली प्राइम का हो गया, टैली ERP हो गया, ओ लेवल हो गया, ट्रिपल सी, ADCA और इसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ें जो कि बेसिक फंडामेंटल से रिलेटेड हैं, वो आपको सारे नोट्स यहाँ से मिल जाएंगे। क्लियर है। दूसरी वेबसाइट जो हमारी है वो ऑफिशियल वेबसाइट है upciss.com। तो इस वेबसाइट पर आपका जो सर्टिफिकेट का रिजल्ट होगा वो यहाँ पर आपका वेरीफाई होगा, ठीक है। जो आप ADCA और टैली का जो सर्टिफिकेट बनवाएंगे, ठीक है, तो उसका जो रिजल्ट होगा वो आपको upciss.com इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ से वेरीफाई होगा। उसके लिए सिंपली आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है और यहाँ पर आपको चले जाना है रिजल्ट में, ठीक है। रिजल्ट में जाने के बाद आपका जो सर्टिफिकेट होगा उसमें आपका रोल नंबर मेंशन होगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको कोर्स सेलेक्ट करना है। अगर आपका टैली कोर्स है, Tally.ERp हो या फिर टैली प्राइम, तो उसका जो हमारा कोर्स है वो है ADASM का, advance diploma in accounting system management ADASM। यहाँ पर ये सर्टिफिकेट हमारा बनता है जिसके लिए टैली और टैली प्राइम के लिए। बात समझ में आ गई। तो ADASM select करना है अगर आपका टैली कोर्स है और यहाँ पर आपको रोल नंबर डाल देना है, ठीक है, आपके जो सर्टिफिकेट पर होगा। और अगर आपका ADCA course है तो ADCA और यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है, गेट रिजल्ट करना है और आपका जो सर्टिफिकेट है वो वेरीफाई यहाँ से हो जाएगा। बात समझ में आ गई। अभी करंट टाइम में हम ऑनलाइन ADASM और ADCA सिर्फ दो ही कोर्स जो है वो इसके सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर रहे हैं। बाकी अदर कोर्सेज जो है वो ऑफलाइन स्टूडेंट के लिए अवेलेबल हैं, जो कि हमारे पर्टिकुलर ब्रांच पे होते हैं लखीमपुर में, ठीक है, लखीमपुर यूपी। क्लियर है। ऑनलाइन अभी हमने दो ही सीरीज अपलोड की है, एक ADCA की और एक ADASM की। इस वजह से ऑनलाइन सर्टिफिकेट अभी हम सिर्फ दो ही प्रोवाइड कर रहे हैं। क्लियर है। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब थोड़ा सा सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट है उसके बारे में भी आपको दिखा देते हैं और प्रोसेस क्या है वो भी आपको बता देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ADCA का सैंपल ऑफ सर्टिफिकेट है, ठीक है, ये ADCA का सैंपल सर्टिफिकेट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपनी फोटो भी भेजनी है, ठीक है। डॉक्यूमेंट जो लगेंगे वो ADCA हो या फिर ADASM, same document लगेंगे, ठीक है। टेंथ या फिर ट्वेल्थ, ठीक है, टेंथ या फिर ट्वेल्थ की मार्कशीट और आपका आधार कार्ड और एक फोटो। जो फोटो होगा वो थोड़ा सही होना चाहिए, जो कि आपका सर्टिफिकेट पर भी लगेगा। तो एक फोटो, आधार कार्ड और टेंथ या ट्वेल्थ की मार्कशीट, तीन चीज़ें आपकी लगेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट के रूप में, चाहे आपका टैली कोर्स हो या फिर ADA मतलब ADCA का हो। बात समझ में आ गई। तो ये ADCA का सैंपल ऑफ सर्टिफिकेट है, ये आपका रोल नंबर है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ADCA में सब्जेक्ट हैं जो आपके सर्टिफिकेट पर होंगी। और ये जो सर्टिफिकेट है इसमें सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों कंबाइंड है, ठीक है, सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों कंबाइंड है। और हमारा ये जो upciss का सर्टिफिकेट है इसे आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। कहीं भी का मतलब पूरी इंडिया में किसी भी स्टेट में, कोई भी स्टेट हो इंडिया में, उस स्टेट में आप किसी भी गवर्नमेंटेड या फिर प्राइवेट जॉब में आसानी से यूज कर सकते हैं अगर ADCA या फिर टैली का सर्टिफिकेट वहां पर मांगा गया है तो, ठीक है, क्योंकि हमारा जो इंस्टीट्यूट है वो रजिस्टर्ड है और NISO certified भी है, तो आप इसका यूज कहीं भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बाकी ऑनलाइन तो वेरीफाई होगा ही, ठीक है, क्योंकि इसको लेकर के भी हमसे कई सवाल पूछे जाते हैं कि सर क्या सर्टिफिकेट ये सब जगह वैलिड है, जबकि हमने बता रखा है कि हाँ बिल्कुल वैलिड है। बस ये है कि ADCA का मांगा गया है तो ADCA का ही लगाएं, ऐसा नहीं है कि मतलब मांगा कुछ और गया है और सर्टिफिकेट आप कुछ और लगा रहे हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। ADCA में ये आपकी सब्जेक्ट है और इसके लिए आपको जो है एक एग्जाम भी देना होगा, ठीक है, चाहे आपका ADCA का सर्टिफिकेट हो या फिर ADSM का। ये आप ADSM का देख सकते हैं, यानी ADSM यानी कि advance diploma in accounting system management, six month का ये कोर्स है। सिक्स मंथ का मतलब इसकी ड्यूरेशन सिक्स मंथ है, बाकी ये सर्टिफिकेट आप लाइफ टाइम कभी भी कहीं भी यूज कर सकते हैं। और इसका जो ड्यूरेशन ADCA का है ये ट्वेल्व मंथ का है, ये ट्वेल्व मंथ का डिप्लोमा है और ये सिक्स मंथ का डिप्लोमा है, ठीक है, टैली का। यहाँ पर आप ये टैली में सब्जेक्ट देख सकते हैं, यानी कि ADSM course में आपका जो ADSM का सर्टिफिकेट है इसमें आपका टैली ERP और टैली प्राइम ये दोनों ही सॉफ्टवेयर मेंशन रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ कई स्टूडेंट पूछते हैं कि सर Tally ERP का सर्टिफिकेट बनवाएं या टैली प्राइम का। तो देखिए आप कोई भी सर्टिफिकेट बनवाएं, आपका सर्टिफिकेट बनेगा ADSM का और उसमें टैली ERP और टैली प्राइम दोनों सॉफ्टवेयर मेंशन होंगे, तो कहीं भी यूज कर सकते हैं। ERP में लगाना ERP में लगाइए, प्राइम में लगाना प्राइम में लगाइए, ठीक है। और यहाँ पर आप बाकी सब्जेक्ट देख सकते हैं टैली से रिकॉर्डिंग। चलिए ये चीज़ क्लियर हो गई। अब थोड़ा सा एग्जाम के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो आपका चाहे ADCA का सर्टिफिकेट हो या ADSM का, आपका जो एग्जाम होगा उसमें आपको 20 सिंपल MCQs पूछे जाएंगे, ठीक है। 20 MCQ question पूछे जाएंगे, आपका ADCA हो या फिर टैली, ठीक है। तो 20 MCQs होंगे जिसकी PDF आपको सेंड की जाएगी। उस PDF को आपको क्या करना है, प्रिंट करना है और प्रिंट करने के बाद उस उसी पेपर पर आपको सॉल्व करके उसका फोटो वापस हमें भेज देना है, ठीक है। तो ये सिंपली पेपर की प्रोसेस रहेगी एग्जाम पेपर की, ठीक है। अगर आपने सारे वीडियोज़ देखे हैं, अगर आप टैली का सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं या फिर ADCA का बनवा रहे हैं, तो अगर आपने यहाँ पर ये वीडियोस देखे हैं, यहाँ से तैयारी की है, फिर उसके बाद अगर आप सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आराम से यहाँ पर आप एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप मान ये मान के चलिए कि 85% प्लस ही आपकी मार्कशीट बनेगी, ठीक है, 85% प्लस, क्लियर है, ठीक है। क्योंकि आपने अगर तैयारी की है तो ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, बस आसान से क्वेश्चन है, ताकि ये हमें पता चले कि हाँ आपने वीडियो से पढ़ाई की है नहीं की है, आपको नॉलेज है नहीं है, बस इस वजह से, ठीक है। तो I think यहाँ पर ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई होगी। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा फीस वगैरह के बारे में। तो देखिए जो ADCA और टैली दोनों सर्टिफिकेट की फ़ीस है वो सेम है, लेकिन क्या है वो यहाँ पर हम वीडियो में नहीं बता सकते क्योंकि जो उसकी फ़ीस है वो कम ज़्यादा होती रहती है, ठीक है। तो इस वजह से हम यहाँ पर नहीं बता सकते। बाकी जो हमारी फ़ीस है ADCA और टैली की, उसमें अभी करंट टाइम में ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है अट्ठारह अक्टूबर से लेकर के अट्ठाईस अक्टूबर तक, ठीक है। यहाँ पर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू की बात कर रहे हैं, ठीक है। सारी डिटेल आपको यहाँ पर एक इमेज दिख रही होगी, यहाँ पर आपको उसमें सारी डिटेल मिल जाएंगी, उसे आप रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अट्ठारह से अट्ठाईस के बीच में आपका ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। इस बीच में अगर आप सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपका ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट में हो जाएगा। दूसरी चीज़, सर्टिफिकेट की पूरी प्रोसेस क्या होगी, तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर आपको इस आईडी पर मेल करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं Jitendra U P C I S S at the rate Gmail dot com, इस E-Mail Id पर यानी जीमेल आईडी पर आपको मेल करना है। आप जब मेल करेंगे तो आपको जो है चौबीस घंटे के अंदर, वर्किंग डेज की बात कर रहे हैं, वर्किंग डेज और वर्किंग आवर के अंदर 24 आवर के अंदर आपको मेल का रिप्लाई मिल जाएगा, जिसमें कोर्स का नेम, ठीक है, उसकी फ़ीस और आपको फ़ीस पेमेंट कहाँ करनी है, उसका Q R code, U P I I D और उसके बारे में जो भी जानकारी है वो आपको पूरी मेल कर दी जाएगी, ठीक है, जो भी फीस वगैरह होगी। क्लियर है? तो ये आपको मेल में रिप्लाई कर दिया जाएगा 24 घंटे के अंदर। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। फिर उसके बाद आपको जो है यूपीआई आईडी पर पेमेंट कर देना है क्यूआर को स्कैन करके, और आपको अपने डॉक्यूमेंट मेल कर देने हैं। बात समझ में आ गई? इतना करने के बाद आपका 2 से 3 घंटे में एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या किया, सबसे पहले आपने Jitendra U P C S S at the rate Gmail dot com पर मेल किया। फिर उसके बाद हमने मेल को रिप्लाई किया, जहां पर आपको सारी डिटेल हमने बता दी, कहाँ पेमेंट करना है, किस तरीके से, डॉक्यूमेंट कौन से लगेंगे, फीस क्या है, सारी चीज़ें बता देंगे। फिर आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपको मतलब पेमेंट और डॉक्यूमेंट एक साथ आपको भेजने हैं, ठीक है। पेमेंट की रिसिप्ट, स्क्रीनशॉट और डॉक्यूमेंट दोनों चीज़ें भेजने के बाद आपका 2 से 3 घंटे के अंदर, वर्किंग आवर की बात कर रहे हैं, वर्किंग डेज में 2 से 3 घंटे के अंदर आपका एग्जाम होगा। एग्जाम की पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी, उसे प्रिंट निकलवा करके आपको सॉल्व करके वापस भेज देना है। और जैसे ही आपका पेमेंट और एग्जाम सबमिट हो जाता है 2 से 3 दिन के अंदर, ठीक है, मैक्सिमम टू टू थ्री डेज के अंदर आपका जो सर्टिफिकेट है वो इशू हो जाएगा और उसकी जो पीडीएफ है वो आपको भेज दी जाएगी, ओरिजिनल पीडीएफ आपको पीडीएफ ही भेजी जाएगी, आपको हार्ड कॉपी जो है वो नहीं भेजी जाएगी, ठीक है। हालांकि हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी में कोई डिफरेंस नहीं है, आपको जो पीडीएफ सॉफ्ट कॉपी भेजी जाएगी बस उसी पीडीएफ को आपको क्या करना है, प्रिंट निकलवा लेना है, कलर प्रिंट आउट, ठीक है। फोटो पेपर पर कलर प्रिंट आउट निकलवा के रख लेना है और कहीं भी आप उसे यूज कर सकते हैं, ऑनलाइन हमेशा वेरीफाई होगा। तो I think यहाँ पर सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग आपको सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। हमने सारा कुछ बता दिया, सैंपल ऑफ सर्टिफिकेट, एग्जाम की मतलब एग्जाम किस तरीके से होगा, पूरी प्रोसेस हमने बता दी है। तो अब आपके कोई डाउट नहीं रहने चाहिए। तो फिलहाल मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। Okay, so thanks for watching this video.